Good morning students, I am Rohit Kumar. Today I will teach you past continuous tense. जैसा कि सभी बच्चे जानते होंगे कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने पास्ट इंडेफिनिट टेंस पढ़ा था। इसके बाद हमारा पास्ट continuous tense आता है। पास्ट continuous tense का अध्ययन आज करेंगे हम लोग। किसी भी टेंस को पहचान बनाने के लिए हमने बताया कि सबसे पहले उसकी पहचान जान लेते हैं, इसके बाद उसको हम बनाते हैं, उसके रूल क्या हैं, उसके मेथड क्या हैं। तो ध्यान दीजिएगा, इस टेंस की जो रिकॉग्नाइजेशन होती है वो रहा था, रहे थे, रही थी प्लस हुआ था आदि शब्द होती है। ठीक है, इस टेंस की जो हेल्पिंग वर्ब होती है, हेल्पिंग वर्ब बच्चा वाज या वर होती है तथा मेन वर्ब में आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। मेन वर्ब में आईएनजी फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। सब्जेक्ट सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वाज का प्रयोग करते हैं तथा प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम वर का प्रयोग करते हैं। बच्चों, जितने भी टेंस अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है, जो आई है हमारा, आई जितने भी हमारी वर्ब का प्रयोग कराया है अपने साथ, तो प्लूरल वर्ब का प्रयोग हम लोगों ने इसके साथ किया है। लेकिन इस टेंस में ऐसा नहीं करेंगे। इस टेंस में आई के साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यानी कि आई के साथ वाज का प्रयोग करेंगे। चलिएगा, इसके बाद हेडिंग आगे पड़ी है सिंपल सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस में आते हैं। सिंपल सेंटेंस का मतलब क्या होता है? सिंपल सेंटेंस का मतलब होता है साधारण वाक्य। जब किसी भी वाक्य में क्यों, कहाँ, कब, कैसे ना दिया हो और नहीं शब्द ना दिया हो, वह हमारा अफर्मेटिव का पार्ट होता है। अफर्मेटिव का पार्ट का एक मेथड भी लिखा है कि subject plus helping verb, helping verb में लिखा है वाज या were, singular subject was, plural subject were, main verb और मेन वर्ब में आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। इस सेंटेंस में एक एग्जाम्पल भी, एक एग्जाम्पल लिखा है, वह लावारिस लड़का अनाथालय जा रहा था। वह लावारिस लड़का का मतलब क्या? यह पूरा हमारा क्या है? सब्जेक्ट है। वह लावारिस लड़का, यह पूरा हमारा सब्जेक्ट है। इसको हम बनाएंगे तो that, that लावारिस की होती है unclaimed, unclaimed, that unclaimed boy, ये हमारा हो गया सब्जेक्ट। That unclaimed boy एक की बात कर रहा है, इसका मतलब सिंगुलर है, इसलिए हमने वाज लगा दिया। That unclaimed boy was going to, go में आईएनजी जाना मेन वर्ब लगाएंगे, गोइंग टू कहाँ? अनाथालय। तो अनाथ, अनाथ की होती है ऑर्फन, और ऑर्फनीज मतलब होता है, ऑर्फनीज मतलब होता है बच्चों अनाथालय। ये सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद निगेटिव सेंटेंस देखेंगे। निगेटिव सेंटेंस का मतलब होता है नकारात्मक। जिस शब्द में, जिस वाक्य में नहीं शब्द आ जाए नहीं शब्द आ जाए, वह वाक्य हमारा निगेटिव सेंटेंस होता है। निगेटिव सेंटेंस का जो मेथड होता है, subject plus helping verb plus not plus main verb plus I N G plus object. हम इस मेथड के अकॉर्डिंग बनाएंगे, सेंटेंस हमारा कभी भी गलत नहीं होगा। मैं अपने घर जा रहा था, आई आ गया, देखो यहाँ पर आई के बाद तुरंत यहाँ पर वॉच का प्रयोग करना है। इसके बाद नॉट, इस मेथड के अनुसार बनाएंगे नॉट, इसके बाद मेन वर्ब जाना, क्या मीन्स जाना, गो मीन्स जाना, और गो में हमको कर देना है I N G, going to कहाँ जा रहा था, होम जा रहा था अपने, तो गो टू हाउस। कभी भी टू के बाद कभी भी हम होम का प्रयोग नहीं करते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर हाउस का प्रयोग कर दिया है। I was not going to, I was not, I was not going to house. मैं सॉरी सॉरी इसमें अपने के लिए हम भूल गए हैं, मैं अपने घर जा रहा था, तो I was not going to my house. ये सेंटेंस हमारा कंप्लीट। तुम्हारे पिताजी, इसके बाद नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है हमारा, नेक्स्ट एग्जाम्पल है तुम्हारे पिताजी अपने मित्र के साथ मंदिर नहीं जा रहे थे। तुम्हारे पिताजी अपने मित्र के साथ मंदिर नहीं जा रहे थे। इसको हम बनाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट हमारा क्या है, तुम्हारे पिताजी, तो ये हमारा क्या है, your, your father, your father. इसके बाद पिताजी का मतलब कि सिंगुलर सब्जेक्ट, ठीक है। इसके बाद your father was, इसके बाद निगेटिव है, हमने नॉट का प्रयोग कर दिया, तुरंत हमने नॉट का प्रयोग किया। मेन वर्ब जाना, कह मीन्स जाना, तो गो मीन्स जाना, गोइंग टू, गोइंग टू कहाँ, मंदिर, going to temple, going to temple. अब देखो यहाँ पर अपने मित्र के साथ, तो यहाँ पर, तो यहाँ पर यू है, तो यहाँ पर यू के अकॉर्डिंग, तो with your, with your friend, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट। ओके, ये हमारा निगेटिव सेंटेंस कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम आएंगे तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस का पार्ट पढ़ेंगे। इंट्रोगेटिव सेंटेंस का पार्ट पढ़ेंगे तो चलिए नेक्स्ट क्रम में देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्या होता है? इंट्रोगेटिव सेंटेंस वह होता है जब किसी भी सेंटेंस का प्रारंभ क्यों, कहाँ, कब, कैसे से हो, वह हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस का जो मेथड होता है, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया जाता है, हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट का प्रयोग किया जाता है, सब्जेक्ट के बाद मेन वर्ब, मेन वर्ब में हम आईएनजी लगा देंगे और इसके बाद ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क का चिन्ह। क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, नहीं तो आपका सेंटेंस गलत भी हो सकता है। चलिएगा, इसके बाद हम सेंटेंस बनाएंगे।
क्या वह, पहला एग्जाम्पल है, क्या वह अनाथ लड़का दिल्ली जा रहा था। यहाँ पर ऐसे करके हमने एग्जाम्पल बनाएंगे। तो क्या वह, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब क्या हम लगा देंगे, वह अनाथ लड़का, यह हमारा पूरा सब्जेक्ट है, तो वह अनाथ लड़का सिंगुलर सब्जेक्ट, तो यहाँ पर हमने लग दिया वाज। वह अनाथ लड़के के लिए हमने that orphan मतलब होता है अनाथ, that orphan boy Delhi जा रहा था। इसके बाद हमने लगाना है, सब्जेक्ट हो गया मेन वर्ब, मेन वर्ब जाना, कह मीन्स जाना, तो गो मीन्स जाना, गो में I N G लगा दिया, गोइंग टू दिल्ली। किसी को कोई दिक्कत, ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। इसके बाद दूसरा सेंटेंस है, क्या मोहन खाना पका रहा था। क्या मोहन खाना पका रहा था। चलिए इसको भी बना लेते हैं। तो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब मोहन हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए हमने यहाँ पर वाच का प्रयोग कर दिया। इसके बाद हमको तुरंत सब्जेक्ट लगाना है, तो मोहन हमने यहाँ पर सब्जेक्ट लिख दिया, वाज मोहन। इसके बाद मेन वर्ब खाना पकाना, कह मीन्स पकाना, कुक मतलब होता है पकाना, तो हम कर देंगे कुकिंग, कुकिंग, इसके बाद I N G लगा दिया, कुकिंग the food. ये भी हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। इसके बाद आएंगे क्वेश्चन वर्ड में। क्वेश्चन वर्ड में ध्यान देंगे तो जिस वाक्य के बीच में क्यों, कहाँ, कब, कैसे बीच में आ जाए तो वह हमारा क्वेश्चन वर्ड होता है। उसका मेथड ये लिखा है, question word plus helping verb plus subject plus main verb plus I N G plus object plus question mark का चिन्ह। चलिए सबसे पहले पहला सेंटेंस बनाना है हमको, तो एग्जाम्पल हमारा सबसे पहले क्या रूल कह रहा है, क्यों, क्यों लगाना है। सबसे पहले हमने यहाँ पर वाई लगा दिया। इसके बाद तुरंत हमको हेल्पिंग वर्ब लगाना है। क्या लगाना है बच्चों, हेल्पिंग वर्ब लगाना है। तो हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, वाज या वर। तो दे है, वे मतलब बहुत सारे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर लगा दिया वर। इसके बाद सब्जेक्ट हमने लगा दिया दे। इसके बाद हमको लगाना है मेन वर्ब। इसके बाद बच्चों क्या लगाना है, मेन वर्ब। और मेन वर्ब क्या है, तैर रहे होंगे। तैर रहे होंगे का मतलब कि स्विमिंग, स्विमिंग मतलब होता है बच्चों तैरना। तो इसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पर स्विमिंग इन river. ये भी हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। इसके बाद वह मेला देखने क्यों नहीं जा रहे थे? देखिएगा इस सेंटेंस में क्यों प्लस नहीं, क्यों प्लस नहीं दोनों, इसका मतलब जो नॉट का प्रयोग होगा सब्जेक्ट के बाद होगा। इस एग्जाम्पल को बनाएंगे तो ही, सॉरी सॉरी इस सेंटेंस को जब हम बनाएंगे तो सबसे पहले इस सेंटेंस को जब बनाएंगे तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, तो क्वेश्चन वर्ड हमारा क्या है, हमने यहाँ पर व्हाई लिख दिया। व्हाई के बाद हमको लगाना है क्या, व्हाई के बाद ये question helping verb, helping verb क्या होती है हमारी, वाज या वर। ही के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमने लिख दिया वाज। इसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है हमारा, ही। इसके बाद तुरंत नॉट का प्रयोग किया। नॉट का प्रयोग करने के बाद हमको लगाना है मेन वर्ब। मेन वर्ब क्या है, जाना। कहे मीन्स जाना, गो मीन्स जाना, गो में हमने कर दिया गोइंग टू। अब इसके बाद लिखा है मेला देखने, to see the fair. Fair मतलब होता है मेला, क्वेश्चन मार्क का चिन्ह। अब बच्चों एक सेंटेंस लिखा है, तुम्हारा छोटा भाई कपड़े क्यों धो रहा था। इस सेंटेंस को अपनी तरफ से सभी बच्चों को बनाना है और बनाने के बाद कमेंट बॉक्स में सेंड करना है और ये वीडियो को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करना है और चैनल को सब्सक्राइब करिए। बच्चों लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। ओके।